हेलो स्टूडेंट्स, तो यहाँ पे हम डिस्कस करने वाले हैं एक बहुत ही important topic B pharma first semester का, जो कि Proof Spirit Calculation है। ये एग्जाम में इसमें से एक क्वेश्चन आता ही आता है फ्रेंड्स, तो आप ज़रूर से ये क्वेश्चन देख लीजिए। सो यहाँ पे सबसे पहले हम इंट्रोडक्शन देखते हैं कि इंट्रोडक्शन क्या होता है Proof Spirit Calculation का। सो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि the strength of alcohol is calculated in proof degree. जो Alcohol होता है, Alcohol का जो स्ट्रेंथ होता है, जो पोटेंसी होती है, उसको हम कैलकुलेट करते हैं जब प्रूफ डिग्री में, तो वो कितना होता है उसको हम बोलते हैं proof degree, proof spirit. So the Indian standard of 100% proof spirit is equal to 57% volume by volume of ethyl alcohol. अगर मान लीजिए हमारे पास एक ethyl Alcohol है जिसका पोटेंसी है 57% वॉल्यूम बाई वॉल्यूम, तो वो जो है 100% Proof Spirit के इक्वल होता है। यहाँ पे एग्जाम्पल्स भी एक दिया हुआ है कि 100% proof proof spirit equal to 57% volume by volume ethyl alcohol. इसका सीधा मतलब यह है कि अगर हमारे पास एक ethyl Alcohol है जिसका, आ, जिसका स्ट्रेंथ जो है वो 57% वॉल्यूम बाई वॉल्यूम है, तो उसको हम बोलेंगे कि that is the 100% proof spirit. यहाँ पे देखिए आगे क्या लिखा हुआ है, if the volume is more than 57% then it is said to be as over proof spirit. अगर हमारा जो Alcohol है उसका कंसंट्रेशन 57% से ज़्यादा है तो उसको हम क्या बोलते हैं, ओवर Proof Spirit. और if the volume is less than 57% then it is said to be as the under proof spirit. अगर हमारा जो Alcohol है उसका कंसंट्रेशन, उसका स्ट्रेंथ जो है वो 57% से कम है तो उसको हम अंडर Proof Spirit बोलते हैं। सो स्टूडेंट्स यहाँ पे देख सकते हैं कि इंडिया के अंदर जो भी प्रूफ Alcohol होता है उसको जो है कि हम कैलकुलेट करते हैं in the term rupees per litre में। सो उसके लिए हमको क्या करना होता है, कैलकुलेशंस करने होते हैं। सो आगे हम कैलकुलेशन देखते हैं कि कैसे जो है हम Proof Spirit का जो है कैलकुलेशन करते हैं और Proof Spirit का जो है कैलकुलेशन करके उसका प्रूफ, प्रूफ डिग्री कैसे हम ऑब्टेन करते हैं। सो आइए देखते हैं आगे कैलकुलेशंस। सो यहाँ पे आप देख सकते हैं फर्स्ट स्टेप में हमको क्या करना है, multiply the percentage strength of alcohol by 1.753 and deduct 100 from the product. हमको क्या करना है कि अगर मान लीजिए हमारे पास एक प्रो-, एक Proof Spirit है जिसका परसेंटेज कंसंट्रेशन जो है वो अगर मान लीजिए उसका 75% है, तो हम क्या करेंगे उसको मल्टीप्लाई कर देंगे। जो 75 होगा 75 को हम मल्टीप्लाई कर देंगे 1.753 से और मल्टीप्लाई करने के बाद हम उसको माइनस कर देंगे 100 से, तो जो भी अमाउंट आएगा that will be the degree. अगर हमारा जो भी अमाउंट आता है वो अगर रिजल्ट पॉजिटिव होता है तो हम उसको बोलेंगे ओवर प्रूफ, अगर रिजल्ट हमारा निगेटिव होता है तो उसको हम बोलते हैं अंडर प्रूफ।
सो, जैसा कि हमने देखा कि multiply the strength of alcohol with 1.753 and deduct with 100। So यहाँ पे आप देख सकते हैं कि वो फार्मूले में पुटअप करके जो है उसका कैलकुलेशन पूरा किया गया है। सो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि 1.753 कहाँ से जो है ऑब्टेन किया गया है। सो जैसे कि हम जानते हैं कि 57.1 volume of ethyl alcohol equal to 100 ml of proof spirit होता है as per Indian pharmacopoeia. So यहाँ पे हम क्या करते हैं, 1 वॉल्यूम ऑफ ethyl Alcohol का कैलकुलेशन कर लेते हैं, जिसमें होता है 100 डिवाइडेड बाई 57.1, जिसका कैलकुलेशन ओवरऑल करने पे हमको ऑब्टेन होता है 1.753 वॉल्यूम ऑफ Proof Spirit. तो हम इसी से क्या करते हैं, जो भी स्ट्रेंथ ऑफ Alcohol होता है उसको मल्टीप्लाई करके फिर डिडक्ट कर देते हैं 100 से, तो जा करके हमारा जो है जो Proof Spirit का जो कैलकुलेशन है वो कंप्लीट होता है और उसका हमको जो भी डाटा है वो पुटअप हो जाता है। देख सकते हैं कुछ कैलकुलेशंस हैं और कुछ एग्जांपल्स हैं Proof Spirit के। सो यहाँ पे आप देख सकते हैं दिया हुआ है 30 degree over proof and 40 degree under proof. So आइए इसका कैलकुलेशन देखते हैं। सो जैसा कि हमने देखा कि जो है कि एग्जांपल्स के अंदर 30 degree over proof and 40 degree under proof था, तो उसका हम Alcohol स्ट्रेंथ कैसे कैलकुलेट करेंगे वो देख लेते हैं। सो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि डायरेक्टली जो है फार्मूले के अंदर पुटअप कर दिया है। सो जो ओवर प्रूफ था that is the 100 plus 30 divided by 1.753 और इसका ओवरऑल कैलकुलेशन करने पे 74.15% वॉल्यूम बाई वॉल्यूम जो है इसका जो भी Alcohol है उसका स्ट्रेंथ आ जाता है। सेम वैसे ही जो नेक्स्ट था 40 डिग्री अंडर प्रूफ वाला, सो उसको लिए, उसके लिए क्या है कि Alcohol स्ट्रेंथ हम जब कैलकुलेट करते हैं तो अगर हमारा प्रोडक्ट जो है वो अंडर प्रूफ है, that is इसका मतलब ये होता है कि वो माइनस में है। सो यहाँ पे आप देख सकते हैं 100 minus forty divided by one point seven five three और इसका ओवरऑल कैलकुलेशन करने पे आता है हमारा 34.23% वॉल्यूम बाई वॉल्यूम। सो यहाँ पे आप देख सकते हैं if strength is 74.15% जो कि हमारा 30 डिग्री ओवर प्रूफ से आया है कैलकुलेशन करने पे, that is the 74.15% volume by volume. तो उसको हम क्या करेंगे, तो उसको हम यहाँ पे सेम फार्मूले पे पुटअप करके जो है कि ओवर प्रूफ और अंडर प्रूफ कैलकुलेट कर लेंगे और इससे जो है कि प्रूफ हो जाएगा कि जो हमने कैलकुलेशन किया है that is the completely sure. तो यहाँ पे आप देख सकते हैं एक क्वेश्चन है, what is the proof strength of 95% volume by volume alcohol. तो आइए हम इसका जो है डिग्री Proof Spirit जो है वो कैलकुलेट करते हैं। तो जैसा कि हम फार्मूला जानते हैं कि percentage strength of alcohol into 1.753 minus 100 कर देने से जो है कि अपना डिग्री Proof Spirit जो है वो कैलकुलेट हो जाता है। तो हम क्या करेंगे, डायरेक्टली जो है 95% को मल्टीप्लाई कर देंगे विथ 1.753 और उसको डिडक्ट कर देंगे 100 से, तो जो है कि अपना ओवरऑल कैलकुलेशन करने पे आएगा plus sixty five sixty six point five three degree. So अगर हमारा आंसर पॉजिटिव है that is the, इसका मतलब ये होता है कि जो हमारा Proof spirit है वो होता है ओवर प्रूफ। अगर हमारा आंसर जो है अगर निगेटिव में आता है तो वो अंडर प्रूफ हो जाता है। सो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि आंसर जो है वो पॉजिटिव है, तो इसका मतलब ये हुआ कि ये जो सोल्यूशन होगा वो क्या होगा, ओवर प्रूफ होगा। एक और क्वेश्चन यहाँ पे देख सकते हैं, वो है how many proof gallons are contain in five gallon of seventy percent volume by volume alcohol. So यहाँ पे आप देख सकते हैं कि हमने क्या किया कि सबसे पहले जो है सेम फार्मूले पे पुटअप करके हमने डिग्री Proof Spirit Calculation कर लिया है और उसके बाद जो है हम उसको गैलन में कन्वर्ट कर रहे हैं। सो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि सबसे पहले हमने 100 गैलन Alcohol से क्या किया है कि 1 गैलन Alcohol में कन्वर्ट कर लिया है और 1 गैलन Alcohol में कन्वर्ट करने के बाद जैसे कि हमें रिक्वायर्ड था 5 गैलन का, तो हमने 5 गैलन में कन्वर्ट कर लिया है, 1 से फिर 5 में मल्टीप्लाई करके 5 गैलन में कन्वर्ट कर लिया है। तो इससे क्या है हमको कैलकुलेशन करके पूरा पता चल जाता है कि 5 गैलन में seventy five percent volume by volume alcohol का जो है कि वैल्यू ऑफ Proof Spirit कितना होता है। तो इस तरह से हम जो है कैलकुलेशन करके पूरा का पूरा जो फार्मूले है फार्मूले पुटअप करके हम इसका कैलकुलेशन कर सकते हैं।